साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। तो साथियों, UP triple S C PET exam या पेट परीक्षा, जो पात्रता परीक्षा होती है यूपी में, उसका एग्ज़ाम इस बार 15-16 अक्टूबर चार पालियों में होने वाला है। साथियों, आप अच्छी मेहनत कर रहे हैं और आपके अच्छे मार्क्स आएंगे भी। अब देखो, मैं कुछ अप्रोचेस की बात करूंगा। आपने मेहनत की है, बहुत अच्छी मेहनत की होगी, आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, उसमें आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, तो आप में कॉन्फिडेंस बिल्डअप अपने आप हो जाएगा। ठीक है, जिसके कम मार्क्स आ रहे हैं उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आता है। ठीक है, अब इसी बारे में मैं आपको चर्चा करूंगा। अगर आपने ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखा तो आपके अप्रोच गलत होने से जो नंबर घट जाते हैं वो आपके नंबर अवश्य बढ़ जाएंगे और कम से कम 8 से 10 नंबर का इस वीडियो को देखने के बाद आपको फ़ायदा होने वाला है अवश्य। ठीक है साथियों, तो शुरू करते हैं। अब मैंने पहले बता दिया, जैसे 80 प्लस मार्क्स लाना इस परीक्षा में कोई बड़ी बात नहीं, कोई टेढ़ी खीर नहीं है। ठीक है, अगर आपके 70 आ रहे हैं ना, तो अब, अब भी आप पर इतना समय है कि आप 80 प्लस मार्क्स ला सकते हो। ठीक है, अब इसके लिए क्या करना चाहिए, क्या करें अच्छा स्कोर आए, सीधी बात यह है। देखो, जो तरीका है मैं आपको बताऊंगा क्या तरीका होना चाहिए। अब मेरा जो एक्सपीरियंस है, मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी है इन परीक्षाओं को देने के लिए। अब मैं अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर करूंगा और किस प्रकार से पेपर को अप्रोच से सॉल्व किया जाता है जिससे अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन किए जाएं। और अब भी मैं फिर कह रहा हूं, आपके 70 आ रहे हैं, 65 आ रहे हैं, आपको 8 से 10 मार्क्स आपको गेन मिलेगा, आपके अवश्य बढ़ेंगे। ठीक है साथियों, तो वीडियो शुरू करते हैं वीडियो को। आओ साथियों, देखो साथियों, जो PET 2022 है, अब सबसे पहले अंतिम समय है, अंतिम समय में क्या पढ़ा जाए जिससे हमारे अच्छे मार्क्स आएँ। तो अंतिम समय की रणनीति बता रहा हूँ, मैंने पॉइंट लिखे हुए हैं जिससे वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। ठीक है साथियों, अब देखो, सिर्फ जो आपने पहले पढ़ा हुआ है, क्योंकि अंतिम समय में दिमाग की जो ग्रहण शक्ति होती है, जो कैपेसिटी होती है, ग्रेस्पिंग पावर होती है, बहुत अधिक बढ़ चुकी होती है। इसलिए जो आपने पहले पढ़ा है उसी का रिवीजन करो, नया ज़्यादा पढ़ने की कोशिश मत करो। ठीक है, नया पढ़ोगे तो पुराना भूल जाओगे, रिवीजन करोगे अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकते हो। पहला पॉइंट आपको ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि आप जब परीक्षा का समय नज़दीक होता है तो आपके माइंड की ग्रेस्पिंग पावर या ग्रहण शक्ति बहुत ज़्यादा, बहुत परसेंट, कई सौ परसेंट बढ़ जाती है। ठीक है, पहली बात ये। तो ये आपको क्या करना है, आपको जो पढ़ रखा है, नोट्स बनाए हुए हैं, तो आप रिवीजन करो और मैं मॉक टेस्ट अवश्य लगाओ। दूसरा देखो, दूसरा पॉइंट देखो, ऑनलाइन पढ़ो, जो ऑनलाइन पढ़ते हैं बच्चे, ऑनलाइन पढ़ने से बचें। मैं बा-, बार बार बात कहता हूँ इस चीज़ के बारे में, जब परीक्षा नज़दीक हो आप ऑफलाइन पढ़ने की कोशिश करें, किताबों से पढ़ने की कोशिश करें, नोट से पढ़ने की कोशिश करें। ऑनलाइन में क्या है, समय की बर्बादी है और कुछ नहीं है। तो दो दस परसेंट होते नहीं, एक घंटा बर्बाद हो जाता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑफलाइन प्रैक्टिस करें जिससे अच्छे से मार्क्स आएँ। आगे देखो, अगला पॉइंट है कि परीक्षा में पेपर सॉल्व करने का तरीका क्या होना चाहिए। अब देखो यही अप्रोच बताऊंगा आपको, इस अप्रोच से आपके 8 से 10 नंबर हबस से बढ़ जाएंगे, ठीक है। अब देखो पहला, पहला पॉइंट यह है, किसी भी परीक्षा को आपका सिलेबस मालूम होना चाहिए। कोई भी आप परीक्षा दे रहे हो बिना सिलेबस के नहीं पहुंचना चाहिए। अब ऐसा होता है जैसे 100% बच्चे पेपर देते हैं तो मान लो कि 80% या 90% बच्चे तो ऐसे ही होते हैं उन्हें कुछ नहीं मालूम होता, बस पेपर देने जा रहे हैं, तो उनका सिलेक्शन होता भी नहीं है। मात्र परीक्षा में 8 से 10% अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जिनका सिलेक्शन होता है, ये आप मान के चलो। अगर आपको सिलेबस नहीं मालूम तो परीक्षा देने क्या जा रहे हो, पहली बात तो। दूसरा, पेपर में सबसे पहले वो प्रश्न सॉल्व करो जो आप पर आते हैं। हमेशा ध्यान रखना, जैसे 100, अ, प्रश्नों का पेपर है, आपने 1 से 100 तक जितने भी आपको सब फर्स्ट टाइम में जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है वो बहुत अच्छा होता है आपका। फर्स्ट टाइम में जो आप पे प्रश्न आ रहा है, जैसे मान लो 10 प्रश्न आ रहे हैं, 20 प्रश्न आ रहे हैं, या 30 या 40, जितने भी प्रश्न आ रहे हैं, पहली बार में वो सारे प्रश्न एक बार में कर लो, ठीक है। पहला अप्रोच होना चाहिए आपकी, ठीक है, जिससे आपका समय बचेगा। लोग कहते हैं ना कि शिकायत करते हैं कि हमारे पास समय नहीं था, समय नहीं था, आपका समय बच भी जाएगा और आप पेपर को देख भी सकते हो। तो पहली अप्रोच क्या होनी चाहिए आपकी, सबसे पहले ए टू जेड पेपर में जितने प्रश्न आ रहे हैं उतने प्रश्न लगाओ। दूसरा, अब अगले पे बात करेंगे, अगला क्या होना चाहिए आपकी अप्रोच। अब वे प्रश्न सॉल्व करें जो अधिक समय लेंगे लेकिन आप पर आ सकते हैं। देखो प्रश्न अधिक तो समय लेंगे लेकिन आप पे आ सकते हैं, समय लेंगे, समय लेने तो दूसरे टाइम में क्या होना चाहिए आपकी अप्रोच, जो समय ले रहे हैं और आ जाएंगे वो प्रश्न आप सॉल्व करें। दूसरा नंबर। तीसरे नंबर पे अंत में वे प्रश्न सॉल्व करें जो आप पर नहीं आते लेकिन आपको उनको कर, करने से करे बिना आपका सिलेक्शन पॉसिबल नहीं है। सबसे बड़ी बात तो यही है, लास्ट वाला, जो लास्ट वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, जब आपका सिलेक्शन होगा ही नहीं, ठीक है। आपने मान लो कि 100 प्रश्न में से पहले टाइम पे कर ली 40 प्रश्न, दूसरे टाइम पे कर ली 20 प्रश्न, 60 प्रश्न हो गए, तो 100 में से 60 पे सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो वो 40 प्रश्न बचे हुए हैं, वो कैसे सॉल्व करें, उसी की ट्रिक आप देखते हैं, ठीक है साथियों। आओ अब देखो, जो प्रश्न आप पर दाएं बाएं भी बिल्कुल नहीं आ रहे उनको क्या करना चाहिए। इसमें सबसे बड़ी बात होती है तुक्का मारना। अब तुक्का मारना ये कोई ऐसा है कि तुक्का मारना सही होता है या गलत होता है? तुक्का मारना सही होता है। तुक्का मारे बिना आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो तुक्का मारना सीख लो। तुक्का मारोगे तो आपका सिलेक्शन 100% हो जाएगा। कैसे मारते हैं तुक्का? अब देखो गलत तरीका क्या होता है तुक्का मारने का, अपने से कोई ऑप्शन उठाया आपने भरना शुरू कर दिया, ये गलत है, ये अप्रोच सही नहीं है। दूसरा, कोई भी ऑप्शन सीरीज भरना शुरू कर दी, जैसे मैंने इधर साइड से सीरीज भर ली, इधर साइड से सीरीज भर ली, या इधर साइड से सीरीज भर ली, ये चीज़ तरीका होता है गलत। ऐसे इसको तुक्का मारने को एकदम सफ़ेद होता है, झूठ होता है, ये तुक्का सही हो ही नहीं सकता आपका। आगे देखो, आगे अंधा तुक्का मारना, कहीं से कोई भी उठा रहे हैं, कहीं से भी तुक्का मार रहे हैं, तो ये तुक्का मारना सही नहीं होता। अब देखो तुक्का मारा क्यों जाता है और कैसे मारा जाता है, वो, अ, साइकोलॉजी बताऊंगा आपको मैं, ठीक है साथियों। अब देखो पहला, तुक्का लगाने का सही तरीका क्या हो सकता है? पहली बात तो ये, जब परीक्षा पास करने के लिए ज़्यादा अंक चाहिए, भाई सीधी बात है, सौ अंक की परीक्षा मैंने बता दिया, साठ पे साठ प्रश्न आपने सही कर लिए और आपको लग रहा है कि मेरा सिलेक्शन साठ पे नहीं होने वाला है, मेरिट हाई जाएगी, तो आपको तुक्का मारना ही पड़ेगा। ठीक है, तो तुक्का कैसे मारें वो समझो। अब कोई प्रश्न नहीं आ रहा, भाई सीधी बात है, जब कोई प्रश्न नहीं आएगा तभी तुक्का मारोगे। परीक्षा पास करना भी जरूरी है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिन्हें कोई मतलब नहीं है, अगली बार दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी उम्र निकली जा रही है, उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है परीक्षा पास करना। तो तुक्का मारने का देखो क्या पहला पॉइंट ये समझो, यहाँ पे किसी भी परीक्षा में A B C D option होते हैं। बैंकिंग की तो बात नहीं करता, बैंकिंग में पांच ऑप्शन होते हैं, लेकिन जो आपकी परीक्षा आएगी पेट की, तो कितने ऑप्शन होंगे आपके पास? चार ऑप्शन होंगे और लगभग सभी ऑप्शनों का वेटेज बराबर होता है। जैसे मान लो ए ऑप्शन पच्चीस है, पच्चीस प्रश्न होंगे ए ऑप्शन के, बीस के भी पच्चीस होंगे, सी के भी पच्चीस होंगे, डी के भी पच्चीस होंगे। तो प्रोबेबिलिटी यह कहती है कि आपका सेम रेशियो बन रहा है, तो जो प्रश्न आपने भर लिए, ऐसे मान लो कि ओ एम आर में, ओ एम आर में आपने ओ एम आर भरी, जितने भी प्रश्न लगा लिए, तो ओ एम आर जितने भी भर दी आपने, ए के बीस ऑप्शन लगा दिए, बी के पच्चीस लगा दिए, सी के आठ लगाए और डी के लगाए सोलह। तो ये ऑफलाइन में ज़्यादा अच्छे से हो पाता है। अब देखो ये आपने ऑप्शन लगा दिए तो सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बनती है कि आपको जो बचे हुए ऑप्शन हैं उनमें सी ऑप्शन मारो, क्योंकि सी के सबसे कम ऑप्शन आपने लगाए हैं। ठीक है साथियों, बात समझ में आई, पहली बात। दूसरा देखो क्या करें, अब देखो यहाँ पे यदि आपने अब जैसे ए के अठारह ऑप्शन लगाए, बी के सत्रह लगाए, सी के बीस लगाए और डी के पंद्रह लगाए, अब तो ये क्रिटिकल केस बन गया। अब इसमें क्या करना चाहिए, अब देखो अप्रोच, तब आपको ऑप्शन को हमेशा तीन तीन के पेयर में भरें, मतलब आप तीन तीन के पेयर बना लो, उसमें भरो। अब होगा क्या, इससे क्या बेनिफिट मिलेगा, जैसे मैं बताऊं आपको, जैसे एक बी ऑप्शन के ऐसे क्वेश्चन बचे हुए हैं, ऐसे तो नहीं बचेंगे लेकिन आपको देखने पड़ेंगे वो। जैसे यहाँ से भरा आपने तीन प्रश्न यहाँ से भर दिए, ठीक है, ए के, फिर तीन प्रश्न बी के भर दिए, अब तीसरा वाला आया तो तीन प्रश्न सी के भर दिए, चौथा वाला आया तो तीन प्रश्न डी के भर दिए। इस प्रकार से अगर आप ऑप्शन भरोगे तो आपको निश्चित तौर पर आपके नंबर बढ़ेंगे। ठीक है साथियों, जब ये जब की बात कर रहा हूं, जब आपके पास कोई ऑप्शन ना हो। अगला देखो, और अगर ऐसे सॉल्व करोगे तो परीक्षा में आपके आठ से दस मार्क्स अवश्य बढ़ेंगे, ये बात मान के चलो। और पीटी में गारंटी है आपकी अस्सी प्लस मार्क्स हंड्रेड परसेंट आपको मिलने वाले हैं। अगर ये अप्रोच अपनाई और आपने ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखा है तो ये आपको नंबर दिलवा के रहेगा। ठीक है साथियों, और नेगेटिव मार्किंग का एक फ़ायदा होता है। नेगेटिव मार्किंग, जो नेगेटिव मार्किंग कह रहा हूँ सॉरी, तुक्का लगाने का फ़ायदा क्या होता है, जैसे मान लो कि आपने तीन तुक्के लगाए, ठीक है, तीन तुक्के में अगर जीरो पॉइंट टू फाइव का है नेगेटिव मार्किंग, सपोज करो आपके तीनों तुक्के गलत हो गए तो सिर्फ कितना जाएगा, जीरो पॉइंट सेवन फाइव।
बात समझना, अगर आपने तीन में से अगर एक भी सही हो गया तो आपको एक नंबर ज़्यादा मिल जाएगा, तीन में से दो सही हो गए तब भी आपको ज़्यादा नंबर मिल जाएगा, और तीनों में से बाई चांस कभी तीन प्रश्न भी सही हो गए तो आपको नंबर तीन नंबर बढ़ा देगा। तो तुक्का मारने से ही नंबर बढ़ते हैं, ये बात मान लो आप, ठीक है साथियों। तो मैंने अप्रोच बताई किस प्रकार से आपको तुक्का एग्जाम में लगाना है जिससे आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आ सकें, और अगर इस अप्रोच को आप अपनाओगे तो आपके मार्क्स अवश्य ही इंक्रीज करेंगे। ठीक है साथियों, धन्यवाद।